बॉलिवुच के ही मैन कहे जाने वाले धर्मेंद्र पिछले काफी समय से अपने फार्म हाउस में ही रह रही हैं अब काफी लंबे समय के बाद धर्मेंद्र अपने फार्म हाउस से दूर हिमाचुल प्रदेश की वादियों में नजर आ रही हैं धर्मेंद्र के बेटे सनी देवल अपने साथ धर्मेंद्र को हिमाचल ले गए हैं जहां दोने क्वालिटी टाइम बिता रहे हैं धर्मेंद्र ने बेटे सनी देवल के लिए एक थैंक्यू नोट लिखते हुए सोशल मीडिया पर हिमाचल के फोटो और वीडियो शेयर किये है आगे का वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारा चैनल एनन बॉल वोड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर ले इसके साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूले ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो आपको तुरंट तोटिफिकेशन मिले रविवार सुभा धरमेंद्र ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया जिसमें सनी देयल उन्हें हिमाचल की वादियां दिखा रही है इस वीडियो को शेयर करते हुए धरमेंद्र ने लिखा मेरा प्यारा बेटा मुझे खुबसूरत हिमाचल की ट्रिप पर ले गया बेहत प्यारा हॉलेडे इस वीडियो के अलावा धरमेंद्र ने सनी देयल के साथ हिमाचल की एक तस्वीर भी इंस्टाग्राम पर शेयर की है इस तस्वीर के कैप्शन में धर्मेंद्र ने लिखा दोस्तों मैं बेहत खुश हूँ मेरा प्यारा बेटा हिमाचल की खुबसूर ट्रिप पर ले गया मुझे एक शुरमीला और अंतरमुखी यानि की इंट्रोवर्ट सनी अब खुल रहा है और अपने बूढ़े पिता के साथ फ्रेंडली हो रहा है इस बीच धर्मेंद्र के वर्क फ्रंट की बात करें तो धर्मेंद्र पिछली बार 2018 में आई फिल्म यमला पगला दीवाना फिर से में नजर आये थे अब धर्मेंद्र करन जोहर की फिल्म रोकी और रानी की प्रेम कहानी की शूटिंग कर रहे है इसके बाद वो अपनी होम प्रोड़क्शन फिल्म अपने टू में नजर आएंगे जिसमें उनके साथ सनी, बॉबी और करन देवल नजर आएंगे वर्क फ्रंट की बात करें तो सनी देवल अलब पॉलिटिक्स के साथ जुड़ गए है और उन्होंने भारतिय जुंता पार्टी जॉइन की है सनी के बेटे करन देवल भी अब बॉलिवूड में अपना डेब्यू कर चुके हैं उन्होंने पल-पल दिल के पास फिल्म से अपना करियर शुरू किया जिसका निर्देश अंद खुद सनी नहीं किया था इससे पहले साल 2019 में सनी दियल ब्लैंक फिल्म में नजर आये थे आपको हमारे वीडियो कैसा लगा और आप कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले